Hello everyone, welcome to my channel. तो देखिए, आज मैं आपके लिए जो तोरण लेके आई हूँ वो मैंने इस वाली ऊन से बनाई है और इसमें ना बहुत सारे आ, बिल्कुल अलग तरीके से मैंने बनाई है और बहुत सारे एलिमेंट्स दिए हैं जिसमें ना कुछ अच्छा और एकदम अलग सा है ना बनाऊँगी मैं आपको। और इसमें ये भी बता दूँ कि है ना ये मैंने ना यूट्यूब पे अभी तक तो नहीं देखी है, आगे आए तो मुझे नहीं पता <laughs> क्योंकि कॉपी बहुत जल्दी करते हैं सभी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए इसे बनाने के बाद देखिए इस तरह से नॉट लगा लेंगे और एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चेन लेंगे, फिर दो चेन और लेंगे और ये दो चेन छोड़ के हम इस थर्ड वाली चेन में ही डाल के एक डबल क्रोशिया, ये दो, फिर तीसरे में, चौथे में और ये पाँच छ और सात। तो ये सात डबल क्रोशिया हो गए। अब इसे हम पलट लेंगे और यहीं पे हम फिर से तीन चैन लेंगे और सभी के अंदर एक एक डाल के यहाँ पे फिर से एक एक डबल क्रोशिया हर एक चैन में डाल के हम इस तरह से बना लेंगे। ठीक है, ये देखिए यहाँ तक हो गया। अब हमें आगे क्या करना है, ये देखिए इस तरह से हमारा ये बन के तैयार हो गया। अब हम यहाँ पे एक दो तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेने के बाद ये देखिए एक दो तीन, तीन ये ये जो ये फोर्थ वाला है, तीन इधर एक ये चैन हो गई थी और तीन ये डबल क्रोशिया और इधर से भी तीन और एक ये चार, ये इसमें ना छोड़ देंगे, ये तीन को छोड़ देंगे और फोर्थ वाले में डाल के हम यहाँ पे एक डबल क्रोशिया, फिर से तीन चैन और इसी में डाल के एक और डबल क्रोशिया। ठीक है, फिर एक दो तीन चैन लेंगे और ये लास्ट वाले में डाल के एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। ठीक है, ये देखिए इस तरह से। ठीक है, अब हम इसे पलट लेंगे और पलटने के बाद एक दो तीन चैन लेंगे और अब हमें क्या करना है, देखिए जो हमने ये दो डबल क्रोशिया बनाए थे ना, इसमें से फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया को इस तरह से लेंगे, ऊपर से नहीं लेना है, यहीं से ये साइड से हम इसमें लेंगे और एक फंदा crochet के ऊपर इस तरह से ले लेंगे। एक हो गया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। ठीक है, सात बार फंदे हमने crochet के ऊपर ले लिए और हम एक एक दो दो करके ये फंदे निकालेंगे। तो ये दो निकाल दिए, फिर लेंगे और एक ये फंदा और दो और ये इस तरह से निकाल देंगे। तो ये इसी तरह से हमें सारे फंदे है ना ऐसे निकालने हैं। ठीक है, ये देखिए इस तरह से ये सारे निकाल दिए। फिर हम है ना देखिए ये यहाँ पे आ गए ऐसे, ये देखिए आ गए। अब ये जो हमने तीन चैन ली थी यहाँ पे हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन लेंगे और फिर से दो डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। ठीक है, अब हमारा जो ये अगले वाला डबल क्रोशिया है ये आ गया। इस पे हम अंदर की साइड से देखिए इस तरह से फिर से पकड़ेंगे, एक बार फंदा crochet के ऊपर, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, सात बार फंदे crochet के ऊपर हो गए। और अब हम इन्हें दो दो करके इन्हें भी ऐसे ही निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए, और ये लास्ट में दो बचे, इन्हें भी निकाल दिया। तो ये देखिए ये हमारा कुछ इस तरह का बन गया है। अब हम यहाँ पे एक चैन लेंगे और ये देखिए जो ये हमारी लास्ट नीचे की साइड में ये चैन है ना, इसमें डाल के एक डबल क्रोशिया ऐसे बना देंगे। ठीक है, फिर हम इसे ऐसे पलट लेंगे। देखिए ये पलट लिया। अब हम यहाँ पे एक दो तीन चैन लेंगे और फिर जो हमने ये चार डबल क्रोशिया बनाए थे और इनके बीच में एक चैन ली थी, इसमें डाल के एक चैन में एक डबल क्रोशिया, फिर से तीन चैन और फिर से एक डबल क्रोशिया। ठीक है, फिर से तीन चैन लेंगे और देखिए जहाँ से हमने ये शुरू किया था ना, शुरू में तीन चैन ली थी, उसमें डाल के हम ये एक डबल क्रोशिया बना देंगे। ठीक है, फिर से इसे पलटेंगे तो ये देखिए ये वाली लाइन हमारी कंप्लीट हो गई यहाँ पे। ये देखिए उसके बाद में हम यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और जैसे हमने ये बनाया था ना सेम वैसे ही दोबारा से बनाएंगे। देखिए इस वाले डबल क्रोशिया पे जाएंगे और सात बार फंदे crochet के ऊपर, ये दो तीन चार पाँच छ सात और ये दो दो करके इस तरह से हम निकाल देंगे।
ये देखिए इस तरह से ना दो दो करके हम ये निकाल देंगे। लास्ट में दो बचेंगे और इन्हें भी एक साथ निकाल देंगे। फिर हम ये चैन पे जाएँगे और यहाँ पे एक डबल क्रोशिया और दो डबल क्रोशिया ये हो गई। फिर एक चैन लेंगे और फिर से दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद में इस वाले ना डबल क्रोशिया पे आ गए, जैसे हमने ये वाला बनाया था ना सेम वैसे ही फिर से बनाएँगे। ये एक बार फंदा crochet के ऊपर दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, ठीक है। और इन्हें भी हम दो दो करके इस तरह से निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से लास्ट में ये दो ही बचे हैं, इन्हें भी ऐसे निकाल देंगे, ठीक है। फिर एक चेन लेंगे और जो ये नीचे वाली तीन चेन थी उसमें डाल के एक डबल क्रोशिया हम बना देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये कुछ बनना शुरू हो जाएगा। फिर हम इसे ना पलटेंगे, जो अगले वाली लाइन है वो बनाने के लिए। फिर हम इसमें तीन चैन लेंगे और इन दोनों डबल क्रोशिया के बीच में जो एक चैन है उसमें डाल के एक डबल क्रोशिया, फिर से तीन चैन और फिर से एक डबल क्रोशिया, फिर से तीन चैन लेंगे और जो ये शुरू वाली तीन चैन है उसमें डाल के एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए इससे पहले हमने ये वाली लाइन सेम तरीके से बनाई थी और ऐसे ही ये हमें बनानी है। उसके बाद हम फिर से तीन चैन लेंगे और यहाँ पे फिर से सात डबल सात बार फंदे crochet के ऊपर हम ले लेंगे और ये सात, और इन्हें दो दो करके इस तरह से निकाल देंगे। तो ये है ना आसान, बिल्कुल आसानी से है ना ये फटाफट फटाफट से है ना बन जाती है। मैंने इसमें बीच में कहीं पे भी कट नहीं की है वीडियो और सेम जैसे मैं बना रही हूँ वैसे ही आपको बता रही हूँ, ठीक है। ये देखिए अब हम चैन पे आ गए तो यहाँ पे दो डबल क्रोशिया बना लिए, एक चैन ली और फिर से दो डबल क्रोशिया इस तरह से। यहाँ पे फिर से हम ये ही बनाएँगे और इसी तरह से हम ऊपर तक है ना ये बनाते जाएँगे। तो आपको ये ना समझ आया कि हमें ना किस तरह से ये करना है। सेम ऐसे ही जैसे हमने ये बनाए हैं ना, एक बार हमें ये डिज़ाइन बनाना है और दूसरी बार हमें इस तरह से है ना डबल क्रोशिया ही बनाने हैं। तो ऐसे ही हमारा ये ना बनता चला जाएगा। तो ये पूरा करके फिर मैं दिखाती हूँ आपको।
तो ये देखिए, हमने ना इसी तरह से बनाते हुए आप देख सकते हैं, मैंने ये काफ़ी बड़ी बना ली है और ये तोरण पट्टी काफ़ी आसान भी है और बहुत ही जल्दी से बन भी जाती है, ठीक है। तो ये देखिए, इस तरह से ये हमारी बन के पूरी तैयार हो गई। अब हमें इसमें क्या करना है, देखिए इसे इस तरह से पलटेंगे और अब हम इसमें तीन चैन लेंगे और अब लास्ट में हम हर एक फंदे में डालते हुए इस तरह से एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये तीन हो गए, ये चार, फिर आगे वाले में पाँच, फिर उससे आगे वाले में यहाँ पे छः और लास्ट में ये जो चैन है इसमें हम इस तरह से एक और डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो टोटल ये सात डबल क्रोशिया हो गए, ठीक है। और ये हमारा इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे हम चाहें तो दो लाइन बना सकते हैं, फिर से इस तरह से दो लाइनें और बना लेंगे, मतलब एक लाइन और बना लेंगे। तो ये हमारी पूरी की पूरी तोरण पट्टी है ना बन के तैयार हो गई है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से। अब ये पे यहीं पे हम है ना इसे कट कर देंगे। तो मैं आपको एक बार दिखा दूं कि ये है ना किस तरह की लगी है, क्योंकि थोड़ा सा है ना दूर से दिखाई नहीं देता है। ये देखने में कुछ ऐसी पूरी की पूरी बनके तैयार हुई है, ठीक है। उसके बाद में मैं आपको एक बार दिखा दूं कि मैंने है ना ये लिए ना ऑलरेडी इसके लिए बना के रखी हुई है, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में मिल जाएगा। आ, ये छोटे छोटे है ना, देखिए इस तरह से हमने मैंने काफ़ी सारे है ना बना के रख लिए हैं, जो मैं इसमें ना लगाना बताऊंगी। ये देखिए इस तरह से है ना बना के मैंने इसमें ना पूरे में रख लिए हैं, जिससे ना आगे का है ना जो वीडियो होगी उसमें मैं आपको इसमें लगाना बताऊंगी और इन्हें ना इसके साथ कैसे अटैच करना है वो सब भी बताऊंगी। तो चलिए आप अभी है ना इन दोनों को बना लीजिए। इस वाली वीडियो का लिंक भी आपको है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट दोनों में मिल जाएगा, तो आप वहां से जाके है ना देख सकते हैं। क्योंकि इसे बनाने में ना इन्हें पूरे को लगाने में और लगा के आने में ना काफ़ी बड़ी वीडियो हो रही थी, तो मैंने सोचा है कि इसे मैं ना कई पार्ट में डिवाइड कर दूं, जिससे आपको भी आसानी हो और मुझे भी आसानी हो आपको बताने में और समझाने में। अगर आपको फिर भी कहीं पे कुछ समझ नहीं आता है तो आप मुझे ना एक कमेंट कर लीजिए, मैं हर कमेंट का जवाब देती हूँ, तो आपको वहाँ पे जाके ना मैं बता सकती हूँ। तो ये देखिए ये मुर्गे हमने बनाए थे, तो ये और ये आप बना लीजिए, उसके बाद मैं इसे लगाना बताऊंगी। तो पूरी सारी वीडियो के लिंक आपको है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फ़र्स्ट वाला जो कमेंट होता है ना, वहाँ पे मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अभी इसके अगले पार्ट के साथ। Bye everyone and thanks for watching, enjoy this video.